C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तु थे भारत की नदियां श्रिंखला के अंतरगत कारिक्रम महा नदी भाग दो साथियो, पिछले कारिक्रम में हमने सुना था कि सिहावा के पहाड़ियों से नाश्ती, कूत्ती, कल-कल करती हुई महा नदी 36 गड़ के घने जंगलों और पठारों से गुजरती हुई धमतरी पहांचती है और अब शुरू होता है महा नदी का धमतरी के बाद का सफर धमतरी एक प्राचीन शहर है आज जिले का मुख्याला है धमतरी सामाजिक और आर्थिक गतिविध्यों का केंदर रहा है आजादी के आंदोलन में यहां के लोगों ने बढ़ चोड़ कर हिस्सा लिया था आज ये आदिवासियों की सामाजिक चेतना का भी केंदर बन गया है कांकेर, धमतरी, जगदलपुर, चतीस गड़ के दक्षनिक शेत्र है यहां के लोगों ने आजादी के आंदोलन में भाग लिया ठाकुर पूरन सिंग ने चतीस गड़ी और हलवी बोलियों में देश प्रेम की भावनाओं को जागरित करने के लिए कई लोग गीतों और कविताओं की रचना की, जो आज भी सुने जा सकते हैं स्वतंत्र रतनों आमचो भारत, एक हजार बरक आगे हर एक पदिन देश ये रेलो, तेबले कहानी जागे सत धरम ले लोट रला, रजो धाम चो छाए, सरगुन ने गोटी धान ने पोल, निकरते रला पाए अर्थात, अंग्रेजों के आने से पहले, सत और धर्म का राज्य था सब जगह सुख शानती थी, भरपूर फसले होती थी, भूख और दुख नहीं थे मैं महानदी धमतरी के पास मुझ में कई छोटी धाराएं मिलती हैं, बरसात में ये धाराएं पानी से लबा लब भर जाती हैं मेरे आसपास के खेत्रों को जल्मगन कर देती हैं गाउं, घर, खेत, पानी से डूट जाते हैं कभी-कभी गाउं की गाउं खाली हो जाते हैं लोग अपने बाल बच्चों और पशुधन के साथ उजी पहाडियों पर चले जाते हैं कि झाल। गने जंगलों में मेरा सफर और सुन्दर हो जाता है विशेशकर 36 गढ़ राज्य में यहां साल और सागौन के पुराने जंगल है इनकी लकड़ी मजबूत और टिकाउ होती है चौखट पल्ले और दूसरे इमारती कामों में प्रयोग होता है यह बाजार में महंगी बिखती है शायद इसी कारण सागौन और साल के जंगल अधे क काटे गए हैं अंधा धुन्द पेड काटने के बुरे परणाम अब नजर आने लगे हैं लेकिन इसमें महानदी का क्या दोश है इनसान खुद ही जिम्मेदार है अगर इसी रफतार से जंगल कटते रहे तो महानदी का अस्तित्व खत्रे में पड़ सकता है महानदी के रास्ते में महुआ के जंगल है चैत्र के महीने में इन पेड़ों पर खुब फल भूल आते हैं पेड़ों के पास बड़ी अच्छी सुगंध आती है सुबह सवेरे बच्चे औरत मर्द नीचे गिरे फलों को इकठा करके बाजार में बेचते हैं ये आदिवासियों के जीविका का साधन भी है इन फलों से पेवपदार्थ भी बनते हैं इन जंगलों में तेंदू के पेड़ भी है तेंदू के पत्थे चोड़े होते हैं इनका प्रियोग कई कामों में होता है जैसे तेंदू के पत्तों से बीडी बनती है सुबह सवेरे से ही बच्चे, औरत, मर्द सभी बीडी बनाने के काम में लग जाते हैं अब ये काम भी आदिवासियों से छीना जा रहा है इन्होंने अपने जीवन यापन को प्रक्रते के अनुसार ढला है ये लोग पहारी ढलानों पर रहते हैं इनकी छोटी-छोटी बस्तिया है स्थानिय पदार्थों से ये घर बनाते हैं जैसे लकडी, पत्ते, पत्थर और मिट्टी जंगलों को काट कर खेत बनाते हैं मक्का, कोदो और बीन उगाते हैं खेती के तरीखे पुराने हैं इसी वज़े से पैदावार भी कम होती है आदिवासियों ने प्राकरतिक ताने बाने को समझा है ये लोग प्रकरति के पास भी है और साथ भी प्रकरति का दोहन केवल जीवन यापन के लिए ही करते हैं लाब के लिए नहीं प्राकर्तिक रूपों को देवी देवता भी मानते हैं उनकी पूजा करते हैं शेहरों में गोडों के चलते फिरते दवा खाने देखे जा सकते हैं यहां के जंगलों में वनो आशदियों के भंडार हैं कॉंड के अतिरिक्त, हल्वा, केवट और बैगा हैं जो जंगल पर निर्भर करते हैं इनके घर साफ सुत्रे होते हैं अगर किसी को बुलाना हो तो एक विशेश आवाज देकर बुलाते हैं आवाज जब जंगल में गुंचती है तो बहुत प्यारे लगती है यहां के लोग वर्तमान में जीते हैं भविश्य की चिंता कम करते हैं सभी खुले में रहने के आदी हैं जीवन में भी काफी खुलापन और सच्चाई है इनकी जीविका जंगलों पर आधरित है लेकिन आज ये संबंध तूटते जा रहे हैं बांधों के बनने, खनिजों के खनन और वन विनाश जैसी क्रियाओं से पानी, मिट्टी और पेड़ों का विनाश हो रहा है पहले आदिवासी जंगल का स्वामी था सभी उत्पादों पर उनका अधिकार था लेकिन सन 1830 में इस्ट इंडिया कंपनी ने नए कानून बना कर भारत की वन संपदा पर भी कबजा कर लिया था व्रॉब के मजए है हमने सदियों से जंगलों की रक्षा की है, पेड़ों को पाला पोसा है, जंगल हमारा है, हम जंगल के मालिक है नौ, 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 किस ने कहा, जंगल कंपनी का हाई, तुम कान होता हाई तुम गोरा लोग कल से आया है कैसे मालिक बन सकते हो हम जंगल में रहते हैं देख बाल करते हैं कमपणी ने क्या किया साल सागोन शीशम की लकरी आचा है हम खाटेगा हम बेचेगा हम ये नहीं होने देंगे निशन तुम हिंडूस्टानी काश नहीं जानता हम जंगल को ज्यादा जानते हैं साल की लकडी से रेजबे लाइन के स्लीपर बनाएंगे बंगले बनाएंगे मैं आदिवासिक शेत्र से निकल कर चारामा के निकट पहुँचती हूँ मेरे जलप्रवाह के दिशा में परिवर्तन आता है यहां से उत्तर पूर्व दिशा में बहने लगती हूँ क्योंकि रास्ते में दूसरी पहारी शिंखला है इसलिए पूर्व की ओर मुरती हूँ यहां कई किसानों की बस्तियां हैं जो सिचाई के लिए मेरी राह देखते हैं क्या यहां किसानों के अत्रिक्त और लोग भी रहते हैं? हां जगे जगे चरवाही भी हैं जो गाई बक्रियां पालते हैं मेरे किनारों पर हरी हरी खास खूब उगती है वो देखो सामने बोधू नाम का लड़का गाई चरा रहा है कैसे हो बोधू? मैं अच्छा हूँ एक बात बताओ न तुम इस जगा पर धीमी क्यों बढ़ जाती हूँ? समतल घाटी जो है घाटी क्या है? मेरे धलानों के बीच वाला भाग जिसमें मैं बहती हूँ इसकी आकरती गुलेल जैसी या अंग्रेजी के वी आकार जैसी होती है ये उपर से चोड़ी, नीचे से संक्री होती है सामने पानी ही पानी है समुद्र जैसा? बोधू, ये समुद्र नहीं है मैं हूँ मेरे दोनों पाटों को रोग दिया गया है इसलिए पानी जमा हो गया ऐसे स्थान को बांध कहते हैं मैं समचा नहीं जब नदी के दोनों किनारों को चोड़ी दिवार बना कर रोग देते हैं रुके हुए पानी के जलाशे को बांध कहते हैं हम शायद यही नियती है उचलती, कूतती जल प्रपात बनाती हुई जंगलों को हरा भरा करती हुई अटखेलिया करती हुई महा नदी का रूप यहाँ पर कुछ और ही दिखाई पड़ता है गती धीमी पड़ जाती है चोके प्रकृती की गोद से निकल कर अब यह मनुष्य के हाथों में आ गई है गती जरूर धीमी हुई लेकिन फिर भी यह हर पल में जीवन दाईनी है इस पर बांध बनाए गए जिन से नहरे निकली है और इन नहरों ने आज पूरे प्रदेश को हरा भरा कर दिया है अब सिचाई से धान की साल में दो फसले होती है आमदनी बढ़ी है यही वो जीवन दाईनी नदी है जिसके कारण 36 गड़ आज धान का कटोरा कहलाता है महानदी भाग दो और कीमती आनन्द धन्यंकन अमिता भट्टी निर्मान सहयोग दाव दयाल चतुर्वेदी तथा निर्मान एवं प्रस्तुती अजीत होरो दुयो वरे जोडा माया अडो रायो ठुटी गेल तांडायो चुटी गे